हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 131 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको भारतीय संविधान का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 131 के बारे में। ये कहता है उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता। आरंभिक अधिकारिता का मतलब आप ये समझें कि वैसे यदि हम देखें तो भारत में बहुत सारे न्यायालयों की स्थापना की गई है। प्रत्येक जिले में न्यायालय है और जिले में न्यायालय के अतिरिक्त भी अन्य न्यायालय भी हैं। यानी कि छोटे न्यायालय को रिलेटेड किया गया जिले, जिला न्यायालय से, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जितनी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उनको जोड़ा गया उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय से, यानी कि हाई कोर्ट। और हाई कोर्ट के बाद नंबर आ जाता है Supreme Court का। यदि अपन देखें क्रम से, यदि देखें, मान लेते हैं कि कोई विवाद हो गया, तो विवाद हो गया तो सबसे पहले तो निचले न्यायालय में जाएगा। यदि वहां से फैसला गलत हुआ तो उसकी अपील जो है हाई उसमें होगी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी यदि हम संतुष्ट नहीं हुए तो फिर जाएंगे हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में भी संतुष्ट नहीं होते हैं तो Supreme Court में जाएंगे, और Supreme Court अंतिम न्यायालय है, ये अपन समझ सकते हैं। लेकिन ये तो बात हो गई अपील की, और अपील की यदि हम बात करेंगे तो अपील आ जाएगा भारतीय संविधान के अगले अनुच्छेद में, यानी कि 132 में। लेकिन यहां पर आप अपन अपील की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर यह बात बताई जा रही है इस आ, क्या बोलते हैं कि इस अनुच्छेद में, अनुच्छेद 131 में क्या बताया जा रहा है? यह बताया जा रहा है कि कोई मामला डायरेक्ट Supreme Court में किस प्रकार से जाएगा, अपील के माध्यम से नहीं, डायरेक्ट Supreme Court में ही उस मामले को ले जाया जा सकता है। कौन कौन से ऐसे मामले होते हैं? तो यदि हम देखें तो एक राज्य का मामला यदि दूसरे राज्य से भिड़ गया, यानी कि एक राज्य का विवाद दूसरे राज्य से हो गया है, मान लेते हैं कि गुजरात राज्य का विवाद जो है महाराष्ट्र राज्य से हो गया या मध्य प्रदेश से हो गया, तो राज्यों के जो आपसी विवाद हैं उन विवादों को सुलझाने के लिए यदि कहीं जाया जाएगा तो वो है Supreme Court. यानी कि Supreme Court में आप बिना अपील के डायरेक्ट जा सकते हैं यदि मामले राज्य के आपस में हैं तो। यानी कि एक राज्य यदि दूसरे राज्य से भिड़ जाता है, एक राज्य का विवाद दूसरे राज्य से हो जाता है तो Supreme Court जा सकते हैं। एक राज्य का विवाद यदि केंद्रीय न्याय मतलब कि केंद्र से हो जाता है, संघ सरकार से राज्य सरकार का विवाद हो जाता है, तब ऐसे समय में डायरेक्ट Supreme Court जाया जा सकता है। या बहुत सारे राज्यों का विवाद बहुत सारे अन्य राज्यों से, मतलब एक गुट बन गया बहुत सारे अन्य राज्यों का और एक गुट बन गया इधर अन्य राज्यों का, वो दोनों राज्य से राज्य यदि टकराते हैं कुल मिलाकर के तो भी Supreme Court जा सकते हैं।
इसके अलावा में बहुत सारे राज्य मिलकर के केंद्र सरकार पर, यानी कि केंद्र, बहुत सारी राज्य सरकारें केंद्र सरकार पर कोई आरोप लगाती हैं, तब ऐसे समय में डायरेक्ट Supreme Court में मामला जा सकता है। तो कुल मिला के भारतीय संविधान का अनुच्छेद 131 में यह बताने का प्रयास किया जा रहा है कि कौन-कौन से ऐसे मामले होंगे जिन मामलों को लेकर के डायरेक्ट Supreme Court जाया जा सकता है बिना किसी अपील के माध्यम से। अपील करके जाएंगे तो कोई भी व्यक्ति जा सकता है, लेकिन अपील के बिना जाते हैं तो ऐसे समय में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 131 के अंतर्गत जा सकते हैं। क्या लिखा हुआ है इस संबंध में पढ़ लेते हैं हम एक बार। तो इसमें लिखा हुआ है कि इस संविधान के उपबंधों के अधीन रहते हुए भारत सरकार और एक या अधिक राज्य के बीच यदि कोई विवाद है तो, पॉइंट नंबर क हो गया। पॉइंट नंबर ख कहता है कि एक ओर भारत सरकार और किसी राज्य या राज्यों और दूसरी ओर एक या अधिक अन्य राज्यों के बीच यदि कोई विवाद है तो जा सकते हैं। कहां पर? Supreme Court में मामले को लेकर के। पॉइंट नंबर ग कहता है कि दो या दो से अधिक राज्यों के बीच यदि कोई विवाद है तो डायरेक्ट Supreme Court जा सकते हैं, अपील के माध्यम से जाने की जरूरत ही नहीं है। वैसे भी हाई कोर्ट क्या करेगा, आप समझ सकते हैं इस बात को कि एक राज्य का विवाद यदि दूसरे राज्य से हो रहा है तो भैया कौन से वाले हाई कोर्ट में जाएंगे, इधर वाले राज्य के हाई कोर्ट में या इधर वाले राज्य के हाई कोर्ट में? तो राज्य के हाई कोर्ट को सुनवाई का क्या मतलब, फिर वो तो जिस रा-, जिस राज्य के हाई कोर्ट में जाएंगे वो अपनी तरफ से फैसला सुनाएगा। इसलिए उच्चतम न्यायालय को ही यह अधिकार दिया गया है कि वे राज्यों के मामलों में सुनवाई कर सकते हैं। और क्या लिखा हुआ है, और इसमें लिखा हुआ है कि किसी विवाद में, मतलब तीनों, तीनों चीजें बता दी, राज्य से राज्य सरकार का विवाद हो जाए, मतलब एक राज्य से दूसरे राज्य का विवाद हो जाए, एक राज्य से केंद्र का विवाद हो जाए, या बहुत सारे राज्यों का विवाद केंद्र सरकार से हो जाए, या जो है बहुत सारे राज्यों का विवाद बहुत सारे राज्यों से हो जाए, दो गुट बन जाएं और वो आपस में भिड़ जाएं। यदि ऐसा होता है तो ऐसे किसी विवाद में यदि और जहां तक उस विवाद में विधि या तथ्य का कोई प्रश्न है, ऐसा कोई प्रश्न अंतर्वलित है जो विधि से रिलेटेड है या तथ्य से रिलेटेड है, जिस पर किसी विधिक अधिकार या अस्तित्व या विस्तार निर्भर है, तो और वहां तक अन्य न्यायालयों का अपवर्जन करके उच्चतम न्यायालय को आरंभिक अधिकारिता होगी। आरंभिक अधिकारिता यानी कि पहला केस डायरेक्ट वहीं Supreme Court में ही लगेगा। ऐसा नहीं कि पहला केस जो है छोटे न्यायालय में, फिर अपील होकर बड़े न्यायालय में, फिर अपील होकर के बड़े न्यायालय में, ऐसा नहीं। डायरेक्ट आरंभिक अधिकारिता ही Supreme Court के पास रहेगी।
ठीक है, ये तो मैंने आपको बता दिया। इसमें एक चीज और बताई गई है, परंतु उक्त अधिकारिता का विस्तार उस विवाद पर नहीं होगा जो किसी ऐसी संधि, करार, प्रसंधि, वचन पत्र, सनद या वैसी अन्य लिखित या अन्य लिखत से उत्पन्न हुआ हो जो इस संविधान के आरंभ से पहले की गई हो या निष्पादित की गई हो और ऐसे आरंभ के पश्चात प्रवर्तन में है या जो उपबंध करती है कि उक्त अधिकारिता का विस्तार ऐसे विवाद पर नहीं होगा। यानी कि ये जो संविधान तैयार हुआ था, संविधान के पहले ही यदि कोई संधि प्रसंधि हो गई है, वचन पत्र हो गया है, सनद हो गई है, तो उस पर ये मामले लागू नहीं होंगे। यहां पर यह भी बता दिया गया। अच्छा, एक चीज और समझ लें आप, मान लेते हैं कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को हटाए जाने का प्रश्न उत्पन्न होता है, तो भैया राज्य सरकार मतलब हाई कोर्ट सुनेगी या फिर Supreme Court सुनेगी? तो सीधी सीधी लैंग्वेज में आप यही कह सकते हैं भैया राष्ट्रपति जो होता है वो तो पूरे भारत का होता है, इसलिए किसी भी जो है हाई कोर्ट को सुनने का तो मतलब ही नहीं निकलता, तो सीधा सीधा Supreme Court उस पर सुनवाई कर सकती है। लेकिन Supreme Court देखो राष्ट्रपति के मामले में या उपराष्ट्रपति के मामले में सुनवाई तो करती है, लेकिन वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 132 के अंतर्गत नहीं आता है। मेरे अंदाज से ये जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 में होना चाहिए, लेकिन कंफर्म नहीं है इसलिए मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि इस मामले में यानी कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का यदि विवाद मामला है, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति को पद से हटाए जाने का मामला है, तो ऐसे समय में जो है भारतीय संविधान का 131 अनुच्छेद लागू नहीं होगा। एक तो ये हमने पढ़ लेते हैं। एक चीज और है, यदि आप सोच रहे होंगे कि भैया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत कोई व्यक्ति डायरेक्ट Supreme Court में जा सकता है यदि उसके मूल अधिकार का हनन होता है तो, तो भैया वो मूल अधिकारों के हनन की बात है और उसके लिए अलग से एक अनुच्छेद दे दिया गया, अनुच्छेद 32 दे दिया गया है। तो डायरेक्ट आरंभिक अधिकारिता है Supreme Court को, लेकिन यहां पर यह भी तो देखें कि यदि कोई व्यक्ति मूल अधिकारों को लेकर के व्यथित है तो अनुच्छेद 32 के अंतर्गत वो डायरेक्ट Supreme Court भी जा सकता है और अनुच्छेद 226 के अंतर्गत वो हाई कोर्ट भी जा सकता है। तो यहां पर यदि आरंभिक अधिकारिता की बात करें तो हाई कोर्ट को भी तो आरंभिक अधिकारिता हो गई 226 में, और अनुच्छेद 32 के अंतर्गत वो डायरेक्ट Supreme Court भी जा सकता है। इसलिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद 131 वहां पर लागू नहीं हो रहा है।
और इसीलिए जहां पर भारतीय संविधान का अनुच्छेद 131 लागू हो रहा है उसके बारे में हमने क्लियर आपको बता दिया, समझ लिया अपन ने। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 131 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको भारतीय संविधान का अगला अनुच्छेद भी मिलेगा। इसके अलावा मैं सीआरपीसी, आईपीसी और भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।